Tehseen Poonawalla, अगर ये आरोप लग रहे हैं और प्रधानमंत्री मंच से कह रहे हैं कि कांग्रेस का ये प्लान है कि वो बजट को भी हिंदू मुसलमान में बांट देना चाहती है, तो मैं तो कहता हूं कि ये आरोप नहीं है, ये तो साबित है, ये तो सच है। 2006 से 2010 के बीच में आपने इसी योजना के तहत काम किया।
सवाल क्या है?
सवाल यही है ना कि भाई ये ऐसा जैसा कि वो कह रहे हैं कि भाई क्या बजट को भी हिंदू और मुसलमान धर्म के आधार पर बांट देंगे? क्या हर चीज को आप ऐसे ही धर्म के और मजहब के चश्मे से देखेंगे?
प्रधानमंत्री जी जानते हैं कि वो कुछ भी बोलेंगे, मच्छी, मुसलमान, मंगलसूत्र, लोग उसे चलाएंगे, कुछ लोग उनकी तारीफ भी करेंगे, झूठ को सच करने में लोग उनकी मदद करेंगे, तो करने दीजिए।
हम्म
हिंदू मुसलमान प्रधानमंत्री जी को करना है तो करने दीजिए उसमें, क्योंकि ये देश के मुद्दे ही नहीं, देश के मुद्दे गरीबी, देश के मुद्दे बेरोजगारी, देश के मुद्दे महंगाई।
नहीं, क्या
कीजिए। प्रधानमंत्री जी जो बोलते हैं ये समझ में आ रहा है, भाजपा चुनाव हार रही है, 140 से 160 सीटें क्रॉस नहीं कर रही, तो कर रहे हैं ये चीज़, वक्त बदलेगा। और ये जो बंटवारा कर रहे हैं देश के अंदर इन फेक चार्जेस के ऊपर, क्या होगा, ये अगला होगा, ये ऐसा हो सकता है।
हम्म
कल किसी ने कह दिया कि मैं सुपरमैन हूँ, कहीं कोई कह देगा ये मैं यूनिकॉर्न हूँ, इस पर कोई मतलब इसमें मुझे अब सच, सच में तर्क समझ में आया।
हम्म
प्रधानमंत्री जी कोई भी योजना बना रहे, कह रहे ऐसा होगा वैसा होगा, और अगर आपके पास सबूत है 2006 से 2010 किया है, रंजीत जी मैं आपकी बहुत आदर करता हूँ, भेज दीजिए प्रधानमंत्री कार्यालय में, उस पर कार्रवाई कीजिए। क्यों नहीं किया? अगर आपके पास सबूत है तो प्रधानमंत्री जी के पास भी होगा ना ये सबूत, तो क्यों नहीं किए?
मैं मैं सबूत मेरे पास है, ये सारे डाकू ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो दिखा रहा हूं मैं, ये सारे डॉक्यूमेंट्स मैं दिखा रहा हूं Tehseen Poonawalla, ये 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 2006 से 2010 के बीच की रिपोर्ट्स हैं जिसमें भी बताया गया है कि जो 15 सूत्री कार्यक्रम है अल्पसंख्यकों के उत्थान के लिए, उसके तहत क्या टारगेट रखा गया और क्या अचीव किया गया, और उसमें स्पष्ट लिखा गया है कि जैसा प्रधानमंत्री का विजन है उसी के अनुरूप सारी योजनाओं में 15% हिस्सेदारी सुनिश्चित की गई है और उसके उसके आंकड़े हैं।
तो कर, तो प्रधानमंत्री जी ने क्यों नहीं किया उस पर कार्रवाई? हाँ तो कर दीजिए ना कार्रवाई उस पर। भाई क्यों आप डिबेट कर रहे हैं, आप कार्रवाई करवा दीजिए, ठीक है। हम्म हम्म हाँ मैं उसका जवाब दे दूं? हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो आप ये सबूत भेज दीजिए और उनको बोलिए कार्रवाई करने।
भाई मैं मैं कह रहा हूं कि हाँ।
जैसे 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 सुनिए ना, मेरी बात सुनिए ना, अभी आपने बोला तो मेरी बात सुनिए, दो दो जन बात नहीं कर सकते तो मेरी बात सुनिए।
हाँ।
आपके पास सबूत है, इलीगल है आपके हिसाब से, तो कार्रवाई होनी चाहिए क्या मोदी जी के पास?
मैं कह रहा हूं इलीगल, लीगल इलीगल का सवाल नहीं है।
अरे भाई, अरे भाई मेरी बात समाप्त होने दीजिए ना, उसके बाद बोलिए ना, या तो आप बोलिए मैं चुप बैठता हूं, या तो मैं बोलूंगा आप चुप बैठिए, दोनों तो नहीं बोल सकते ना, अब दर्शक नहीं सुन सकते।
ठीक ठीक है, नहीं ठीक है, आप अपनी बात पूरी कर लीजिए, आप अपनी बात पूरी कर लीजिए आप।
हाँ तो सुन लीजिए मेरी बात, हाँ thank you, ठीक है रंजीत भाई, इलीगल है, सब कागज है, प्रधानमंत्री जी के पास भी एक कागज हो गए, दस्तावेज हो गए, क्यों उन्होंने कार्रवाई नहीं की, उनसे पूछे।
हाँ ठीक ठीक।
पहली बात, इलीगल नहीं है तो मुझे समझ में नहीं आता डिबेट क्या है। जैसे मैंने कुछ बजट पे काम किए जब प्रीवियस गवर्नमेंट में इंटर्नशिप करता था, तो उसमें विमेन एलोकेशन होता था, 48-49% फंड विमेन के लिए होता था, ट्रांसजेंडर्स के लिए होता था, अलग-अलग माइनॉरिटीज के लिए फंड एलोकेशन के स्ट्रेंथ के हिसाब से होता।
हम्म।
अगर ये आपको इलीगल लगता है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल लगता है, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। महिलाओं पर भी हुआ है, ये महिलाओं के लिए भी 48% फंड रखा जाता है, तो गलत है तो बोल दीजिए। एक दूसरी बात मैं आपको ये भी बताता हूँ, मैं दोबारा से कह रहा हूँ, क्या होगा प्रधानमंत्री क्या कल्पना करते प्रधानमंत्री जी, इस पर अगर हम चर्चा करने लगे, प्रधानमंत्री जी ये कल्पना क्यों नहीं करते कि सभी बेरोजगार लोगों को नौकरी मिलेगी?
हम्म। हम्म। हम्म।
वो कर ही नहीं सकते। उनको सिर्फ मुसलमान, भैंस, मछली, मंगलसूत्र, मुसलमान, इस पे डिबेट करनी है और लोग उनका साथ दे रहे तो कीजिए, कोई सवाल है ही नहीं इसमें।
हाँ। नहीं, देखिए, ये सवाल इस, ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं, ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं Tehseen Poonawalla कि मनमोहन सिंह की यूपीए सरकार में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ये कहते रहे कि भाई इस देश के संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का है, पहला हक मुसलमानों का है।
उठने रहा है, जबरदस्ती उठाया जा रहा है, जबरदस्ती उठाया जा रहा है। वो भी आप जानते हैं झूठ है, पर आप चलाइए झूठ को मेरे भाई, वो भी झूठ है, उन्होंने ये नहीं कहा, ठीक है, उन्होंने ये बात नहीं कही।
और जब आप, जब आप ये योजना लागू करते हैं जिसमें आप कहते हैं कि भाई 15% हम माइनॉरिटी के लिए तय कर देंगे, तो, तो ये हिंदू मुसलमान वाली बात क्यों नहीं हो रही है?
अच्छा, उन्होंने, रंजीत भाई ये जानते हैं, आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं, उन्होंने ये बात नहीं की। उन्होंने सभी माइनॉरिटीज की बात की, लिखित में उसका क्लैरिफिकेशन आया है, टाइम्स ऑफ इंडिया ने फ्रंट पेज पे वो क्लैरिफिकेशन भी छापा है, उसके बावजूद रंजीत जी को चलाना है तो चलाइए, क्या फर्क पड़ता है, चलाइए, ये झूठ भी चलाइए।
क्या कैसी, कैसी बात कर रहे हैं, कैसी बात कर रहे हैं भाई? क्या मनमोहन सिंह ने, क्या मनमोहन सिंह ने ऐसा नहीं कहा था? क्या मनमोहन सिंह ने ऐसा नहीं कहा था?
नहीं, नहीं कहा था, उन्होंने कहा था, हाँ मैं आपको समझाता हूं, मैं समझाता हूं उन्होंने क्या कहा था।
आपने भी सुना है तहसीन, आप ऐसी बात कैसे कर सकते हैं कि भाई हाँ
अगर आप अगर आप चाहते मैं दर्शकों को समझाऊं तो मैं समझाता हूं, नहीं चाहते तो मैं नहीं समझाऊंगा, मर्जी आपकी है, अगर आप चाहते हो बीच में मत बोलिए।
हाँ
मनमोहन सिंह जी ने कहा था अल्पसंख्यक कॉन्फ्रेंस में सभी अल्पसंख्यक इंक्लूडिंग दलित, एससी, एसटी, माइनॉरिटीज, खास करके मुसलमान, रिसोर्सेज की बात की थी, संसाधनों की।
नहीं,
उन्होंने हक की, मेरी बात समाप्त होने दीजिए, बीच में ना बोलिए वरना मैं नहीं बोलूंगा।
वो मैं बाइट, वो मैं बाइट सुनवा दूंगा।
आप डिसाइड कीजिए, आप आप डिसाइड, नहीं नहीं, अगर आप फिर फिर मैं शो, आप मुझे मत बुलाइए भाई शो में, आप मुझे शो में ना, भाई शो कैंसिल, आप या तो मुझे शो में बुलाते तो मुझे क्लैरिफिकेशन देने दीजिए, मैं चुप बैठता हूं, आप बोलिए, दोनों नहीं बोल सकते तो आप डिसाइड कीजिए आपको क्या चाहिए, बट दोनों नहीं बोलेंगे।
जो मनमोहन सिंह ने कहा वो मनमोहन सिंह की जुबानी सुनेंगे ना, आप कहें ना हम कहें, उससे कोई बात नहीं बनेगी तहसीन। नहीं, लेकिन आप, आप गलत बोल रहे हैं ना तहसीन।
आ, आ, तो, तो मुझे बोलने दीजिए, मेरे बात अब बोलिए, अब उसमें नहीं। उन्होंने बात हक की नहीं की थी, उन्होंने राइट्स की बात नहीं की थी, उन्होंने बात की थी कि उनके उसके ऊपर हक की बात नहीं की थी, उनके कहता उनके उस पर चाहत होनी चाहिए, they should have the, they should not have the right, right की बात नहीं की थी।
हम्म
इस बात को उन्होंने front page Times of India में क्लैरिफाई भी किया था, ये एससी, एसटी, विमेन, ओबीसी और माइनॉरिटीज की बात है, फिर भी उसमें से आपने एक शब्द मुसलमान उठाया और उसको आप चला रहे हो, और टाइम्स ऑफ इंडिया के फ्रंट पेज को आप गलत कह रहे हो, आपका सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है तो कीजिए।
हम्म हम्म अरे टाइम्स ऑफ इंडिया, भाई जो टाइम्स ऑफ इंडिया ने क्या लिखा सवाल ये नहीं है ना तहसीन। तहसीन जो मनमोहन सिंह ने कहा वो सवाल है, और मनमोहन सिंह ने क्या कहा ये हम अभी सुनवा देंगे, ये अभी हम सुनवा देंगे, उसके बाद लोग तय कर लेंगे कि किसने क्या कहा।
अरे भाई, प्राइम मिनिस्टर ने क्या बोला वो सवाल नहीं है, टाइम्स ऑफ इंडिया ने क्या लिखा वो सवाल नहीं है, आपने क्या सोचा वही सवाल है, ठीक है।
मैं Shivam Tyagi के पास जाना चाहता हूं। Shivam Tyagi भाई, अगर प्रधानमंत्री मोदी एक आज प्रधानमंत्री मोदी अगर ये कह रहे हैं कि कांग्रेस हिंदू और मुसलमान में बजट का भी बंटवारा कर देना चाहती है, और मैंने कहा कि भाई एक बंटवारा ऑलरेडी हो चुका है, ये हमने दिखाया कि किस तरीके से 2006 से 10 के बीच में जिस तरीके से योजनाएं लागू की गई उसमें 15 परसेंट का कोटा तय कर दिया गया था बजट के भीतर ही कि जितनी योजनाएं बनेगी सब में 15 परसेंट मुसलमान सब अल्पसंख्यकों को दिया जाएगा। और जब जब मनमोहन सिंह कहते हैं कि कि अल्पसंख्यक का मतलब कि भाई पहला हक मुसलमानों का, तो क्यों लोगों को आपत्ति होनी चाहिए इस बात पे?
यस, देखिए, सबसे पहले मैं एक चीज कहना चाहता हूं कि जहां तक बात मनमोहन सिंह जी की है, उनकी वीडियो की है, वो क्लियर कट पब्लिक डोमेन में है।
हाँ।
Minority should have the first claim, particularly the Muslims should have the first claim on the resources of this country, which means कि उनका पहला अधिकार होना चाहिए। लेकिन एक चीज मैं कहना चाहता हूं, ये हुआ है 6 से 12 में आपने कहा, और मैं तो इससे एक कदम आगे और बढ़कर कहना चाहता हूं, बिल्कुल ठीक बात है कि इस देश में पर्टिकुलरली मुस्लिम्स के लिए 15% बजट का इंतजाम अलग से उन्हीं को आधार बनाते हुए यह किया गया है, और उसको भी छोड़ दीजिए, समाजवादी पार्टी के 2012 के मैनिफेस्टो में बाकायदा लिखा गया है कि जिस तरीके से जस्टिस रंगनाथ मिश्रा की रिपोर्ट आई थी कमीशन की, और उसके बाद जो सच्चर कमेटी की जो रिपोर्ट थी, इनकी सिफारिशों को मानते हुए, उसका पेपर भी मेरे पास है, इनकी सिफारिशों को मानते हुए उत्तर प्रदेश में 18% मुसलमान हैं, उनको उन 18% के आधार पर ही, यानी कि पूरे के पूरे 18% को जो है आरक्षण मिलना चाहिए, अलग से बजट मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और मुस्लिम जो युवा हैं जिनको गलत तरीके से जेलों में डाला गया है, उनको सिर्फ जेल से सिर्फ रिहा नहीं करना, बल्कि उनको जेल में रहने की वजह से मुआवजा भी मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये समाजवादी के 2012 के मैनिफेस्टो में है, मैं वो भी आपको भेज दूंगा। इस देश में जिस तरह की स्थितियां बनाई गई, आदरणीय प्रधानमंत्री जी उससे कुछ इतर नहीं बोल रहे हैं, ये सच है। जिस तरीके से इस देश में 6 से 12 के बीच में खासतौर पर मुस्लिमों के लिए 15% हर योजना में से 15% हर योजना में से 15% बजटिंग की जाती थी, इसी तरीके से 2012 में 18, क्योंकि यूपी में 18% मुसलमान है तो कहते हैं कि जी उनको 18% दो। अगर कोई आतंकवाद के मामले में भी चार्ज हुआ हुआ है तो उसको जेल से बाहर निकालो, और सिर्फ बाहर नहीं निकालेंगे, उनको मुआवजा भी देंगे। कब तक इस देश में तुष्टिकरण की राजनीति करोगे? अगर हिंदू मुस्लिम करने की राजनीति करके मैनिफेस्टो में डालोगे, योजनाओं में डालोगे, और उसके बाद आदरणीय प्रधानमंत्री जी अगर उस पर कमेंट कर दे तो बोलते नहीं नहीं ये देखिए तो हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं। कोई हिंदू मुस्लिम नहीं कर रहे हम। आपने जो कांड अपने पूर्व में किए हैं वो निकालकर जनता के सामने रख रहे हैं। सबका वीडियो एविडेंस मौजूद है, सबका डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मौजूद है। अब आप ये कहते रहिए कि नहीं कहा मनमोहन सिंह जी ने।
हम्म।
अभी मेरे को जो है रंजीत जी बोले Shivam Tyagi आप बोलिए, और मैं ये बोलता रहा हूं नहीं नहीं आपने शिवम नहीं आपने सैम बोला है। अब मैं मानने को ही तैयार नहीं हूं तो इस बात के तो कोई फर्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल।
लेकिन ये सच्चाई है कि इस देश में ये चीजें हुई है, विषय बहुत साफ है, इस देश में अब तुष्टिकरण नहीं चलेगा।
तो तो क्या कहा, क्या कहा था मनमोहन सिंह ने? अभी हम सुनवा भी देंगे, बिल्कुल सुनवा देंगे। अगर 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 हमारे पास वो बाइट है तो जरा सुनवाइए, मनमोहन सिंह का वो बयान सुनवाइए। हाँ
We will have to devise innovative plans to ensure that minorities, particularly the Muslim minority, are empowered to share equitably in the fruits of development. They must, they must have the first claim on our resources.
हाँ, जिन्हें अंग्रेजी समझ में आती है वो तो समझ ही रहे होंगे, जिनको समझ में नहीं आती अंग्रेजी वो भी हिंदी में इसको समझ सकते हैं। हमने सबटाइटल नीचे चला दिया था।